6 महीने पहले मैंने एक वीडियो डाली थी। अब इस वीडियो में मैं काफी उछल कूद करते हुए आपको दिख रहा हूं और ये वीडियो यार काफी सारे लोगों तक पहुंची और सबके दिमाग में यार एक ही क्वेश्चन था, भैया जी कितने का लगा placement और कहाँ लगा आपका placement. और यार ये जैसे जैसे दिन बीतते गए बीतते गए बीतते गए, हर मेरी वीडियो पे यार यही सेम क्वेश्चन, और मैं ठहरा मजबूर, बस एक ही चीज बोलता था। लेकिन अब फाइनली अपन को मिल गई है परमिशन। अब हम क्या placement के बारे में सोचते हैं यार कि Company फोर्थ ईयर में आएगी, अपन यार तैयारी करो, बढ़िया उसका टेस्ट दो, फटाक से टेस्ट निकालो, इंटरव्यू होगा, इंटरव्यू में आंसर दो और आप फाइनली सिलेक्ट होके प्लेस हो जाओगे। लेकिन बाबा ये इतना आसान कहाँ होता है, और ये जो सिलसिला है वो यार फोर्थ ईयर नहीं, उससे काफी पहले ही चालू हो जाता है। अब होता क्या है यार कि जैसे ही थर्ड ईयर की स्टार्टिंग से पहले इंटर्नशिप्स के लिए Company आने लग जाती है। अब इंटर्नशिप का और placement का क्या वास्ता है, तो क्या है ना कि जब इंटर्नशिप आप किसी भी Company में करते हो तो उसमें यदि आपने अच्छा काम करा होगा तो आपको यार वो Company देती है पीपीओ। पीपीओ बोले तो प्री placement ऑफर। इसमें क्या होता है यार कि आपको Company ने बोल दिया कि ये लो बेटा, ये लो, तुम्हारा काम बहुत अच्छा लगा और तुम अब सीधा placement लो और हमारे पास ही आ जाना जैसे ही तुम्हारी इंजीनियरिंग खत्म हुई। अब ये जो इतना आसान दिख रहा होगा आपको शायद, उसमें यार होती है दिक्कतें। क्या सीन है यार कि जो इंटर्नशिप के लिए कंपनीज आती हैं वो यार placement से रिलेटेड बहुत कम होती है। तो इसीलिए जो भी जैसे मान लो 1000 बच्चे हमारे कॉलेज में बैठते हैं तो यार सिर्फ इंटर्नशिप लगने वाले 100 या 150 रहते हैं, मतलब 10 to 15% वाले लोगों का ही सिलेक्शन होता है कि भाई इतने ही लोग हुए हैं। अब अपन तो ठहरे कॉन्फिडेंट यार कि ऐसे कैसे हम कैसे नहीं आएंगे टॉप 100 या 150 में, हम तो भैया बस Company आई खटाक से क्रैक करेंगे भैया, तैयारी वैयारी करके बैठे हुए हैं। इसी कॉन्फिडेंस के साथ अपन Company में बैठना चालू है और जैसे जैसे बैठते गए बहुत ही प्यार से रिजेक्ट होते गए होते गए। अब ऐसा नहीं था यार कि मैं टेस्ट में कोडिंग क्वेश्चन कर नहीं पा रहा था, मैं यार बहुत सारे टेस्टों में सारे के सारे कोडिंग क्वेश्चन कर रहा था, लेकिन फिर भी शॉर्टलिस्ट नहीं हो पा रहा था। और जबकि मेरी जो सीजीपीए थी वो यार अबव पार थी सारे टेस्ट को क्वालिफाई करने के लिए, लेकिन यार क्योंकि आपको कोई रीजन नहीं दिया जाता है कि आप क्यों रिजेक्ट हो रहे हो, बस एक शॉर्टलिस्ट आएगी कि इनका इंटरव्यूज होगा, तो हम यार धीरे धीरे कर करके कर करके रिजेक्ट होते आ रहे थे। और ऐसे करके यार मैं 31 कंपनीज में रिजेक्ट हो गया और मंथ एकदम एंड में आने लग गया, पूरा एक महीना निकल गया और कंपनीज आना भी अब धीरे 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 कम हो गई। और मेरे को लगा यार कि जो अपन ने सोचा था कि अपन एकदम रस्सी बम जैसा ब्लास्ट बम करेंगे, वो यार अपन एकदम लहसुन बम टाइप का निकले और दम वाली बात है नहीं बिल्कुल। तो इससे यार मैं काफी अंडर कॉन्फिडेंट हो गया था और अब मेरे को लगने लग गया था यार कि मैं कोई भी टेस्ट में बैठता हूँ सिलेक्शन तो बाबा अपन को होने से है ही नहीं दूर दूर। तो इस साथ में यार काफी डिमोटिवेशन होता था, मेरा कॉन्फिडेंस यहाँ से लेके यहाँ तक गिर गया था। लेकिन फिर क्या हुआ ना कि सितंबर में जब अगले मंथ में चालू हुआ, वापस से कंपनीज आना स्टार्ट हुई, अब उस कंपनी में आने में यार एक कंपनी आई बहुत ही भयंकर पे देके, मतलब जो उसका स्टाइपेंड था पे पर मंथ मतलब जो होता है उसका यार काफी हाई था, मतलब जितनी भी टॉप कंपनी है उससे रिलेटेड या उन कई कंपनी से तो ज्यादा भी था। तो यार मेरे को लगा यार कि ये कौन सी कंपनी है भाई, अब पे इतना ज्यादा, और नाम मैंने देखा यार अपन ने कभी सुना नहीं। तो मैंने क्या करा यार, उसका नाम सर्च करा कंपनी का गूगल पे, और कंपनी का नाम था यार वेल्स फार्गो। अब अपन ने जैसे ही सर्च करा तो मेरे को लगा कि यार होगी कोई स्टार्टअप यार, कभी अभी चालू वालू हुई होगी कोई, अपन को क्या पता। लेकिन जब देखा तो यार बाबा ये अपने दादा के दादा के जमाने की कंपनी है और काफी रेप्यूटेटेड कंपनी है और थर्ड लार्जेस्ट बैंक है इन यूएस। तो मेरे को लगा यार भाई बहुत ही सही अपॉर्चुनिटी आई है यार ये तो। और अब देखो जो हो गया है उसको हटाओ, पानी में डालो उसको, और अब वापस से यार पूरा अच्छे ढंग से देखते हैं कि यार अपन निकालेंगे निकालेंगे। और मैंने उसका टेस्ट दिया, पता नहीं कैसे मैं सही बता रहा हूँ, टेस्ट तो मैं सबके दे रहा था, लेकिन उसी में शॉर्टलिस्ट हुआ। फिर उसके इंटरव्यूज दिए, इंटरव्यूज काफी अच्छी तरीके से गए और फाइनली अपन को मिल गया था यार internship offer at Wells Fargo. अब अपना सिर्फ एक ही मकसद था कि जैसे ही इंटर्नशिप चालू होगी वैसे ही अपन एकदम भयंकर लेवल का मस्त तरीके से काम करेंगे ताकि उनको अपना यार काम पसंद आ जाए। और ऐसा ही मैंने करा, जैसे ही मेरी इंटर्नशिप चालू हुई समर में थर्ड ईयर एंड होने के बाद अपन यार लग के बढ़िया काम करा, एकदम अच्छी तरीके से काम कर रहे थे। अब उसमें हुआ क्या है यार कि झोल तो होना ही अपने साथ है ना, बिना झोल करे कैसे हो सकता है। तो क्या हुआ कि 4 प्रेजेंटेशंस हमें देने थे, फोर्थ वाली सबसे फाइनल थी, और ऐसे अलग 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 टाइम पे पूरे इंटर्नशिप 2 महीने के पीरियड में 4 बार मतलब प्रेजेंटेशन देना था। अब अपन ने यार जो पहला प्रेजेंटेशन दिया उसमें तो बाबा पूरा हक दिया, मतलब एकदम बेकार जो होता है ना, हम काम बहुत अच्छा कर रहे थे लेकिन हम प्रेजेंटेशन दे ही नहीं पाए। फिर हुआ यार कि सेकंड दे देंगे अपन बढ़िया तरीके से प्रेजेंटेशन, और जो सेकंड प्रेजेंटेशन था वो भी सेम डिट्टो फुल ऑन हगा हमने। तो यार मेरे को कहीं ना कहीं लग गया बाबा कि अपनी यहाँ हो ये कैसेट उलझ गई है, तो अपन को अब कुछ देखना चाहिए, क्योंकि यार अब भाई अपना placement सीजन भी चालू होने वाला है ना यार, क्योंकि 2 महीने बाद अब हमारा कॉलेज का जो फोर्थ ईयर स्टार्ट होगी, कंपनी placement के लिए आएगी। तो मैंने भाई सोचा कि डीएसए भी अब साइड बाय साइड चालू कर दो वापस से प्रैक्टिस, नहीं तो हो जाएगा अपना काम, उल्टे हो जाएंगे। तो साथ में यार मैं डीएसए भी करता था और मैं यार इंटर्नशिप का काम भी कर रहा था। अब जो अपनी इंटर्नशिप की लास्ट मीटिंग थी वो थी यार 30 जुलाई को, और तब तक यार कॉलेज में भी कंपनीज आना चालू हो गई थी, 3-4 कंपनीज आ चुकी थी। और मेरे को ऐसा लग रहा था यार कि पता नहीं क्या होने वाला है भाई, किन कंपनी में फाइनली प्लेस होऊंगा। लेकिन जैसे ही मीटिंग खत्म हुई और उसके ही अगले 1 घंटे में अपने पास सीधा मैसेज आ गया है कि you are selected for Wells Fargo full time offer.
अब आप लोगों को लग रहा होगा कि यार भैया पैसे कितने हैं देरी है, ये तो बताओ, ये जो मेन क्वेश्चन था, हमें तो यही जानना रहता है। तो यार अब पता है क्या दिक्कत है, अब दिक्कत है Company ने मना किया है और यार पॉलिसी के अगेंस्ट हो जाता है यदि मैं आपको बता दूं। लेकिन अब आपने यार यहाँ तक वीडियो देखी हो तो अब मैं आपको ये नहीं चाहता कि यार आप बोलोगे वो भाई इसने तो फुद्दू काट दिया हमारा, इतनी तक वीडियो दिखा दी और बोला नहीं बता सकते। तो मैं आपको यार एक एस्टिमेशन दे देता हूं, क्योंकि मैं एग्जैक्ट तो बिल्कुल बता नहीं सकता। तो जो एस्टिमेशन है वो ये है यार कि जो मेरी लगभग एज के बिल्कुल प्लस माइनस ही है जो भी मेरी सीटीसी है। तो अब आप मेरी एज कितनी है वो आप आराम से प्रिडिक्ट कर सकते हैं या पता कर सकते हैं, क्योंकि मैं अभी फोर्थ ईयर में हूं, तो फोर्थ ईयर स्टूडेंट की क्या एज होती है वो आप आराम से पता लगा सकते हैं। अब आप में से कुछ लोगों को लग रहा होगा भैया नाच गाना तो ऐसा कर रहे थे जैसे कि 1 करोड़ का पैकेज लिया हो आपने और ये तो मजा नहीं आया हमें, मतलब थोड़ा और एक्सपेक्ट कर रहे थे। तो यार देखो ऐसा है कि जो भी मेरा पैकेज है उससे यार थोड़ा कम भी निकलता तो भी यार अपन नाचते उतना ही, क्योंकि यार हम नाचते वाचते जो है ना वो इसलिए नाचते कि यार आपने किसी चीज के लिए इतनी मेहनत करी है और उसका रिजल्ट आया है तो उसकी एक यार खुशी तो बनाना चाहिए ना, नहीं तो फिर क्या मतलब है, फिर आप सोचो कि अब इसके बाद ये करना इसके बाद ये करना, तो खुश कब हो रहे हैं अपन। तो उस लिए यार अपन नाच गाना करते हैं, तो इसमें क्या बुराई है कि नहीं। और मैं ये विश करता हूं कि यदि आप लोग भी कोई यार एक टारगेट लेके रखे हो कि आपको मान लो कोई एग्जाम क्रैक करनी है, आप किसी इंटर्नशिप या placement या आप कोई भी चीज को गोल मान के चल रहे हो, वो आप यार अच्छी तरीके से अचीव करो और फिर आप भी खुशी जताओ यार। थोड़ा यदि नीचे रह भी गए या आपके हिसाब से आपने जो टारगेट लिया था उससे नीचे रह भी गए तो भी यार थोड़ा यार खुश होना तो बनता है, क्योंकि आपने हार्ड वर्क जो थी आपकी वो आपकी यार पे ऑफ करी है। अब आपको मेरी पूरी placement की जर्नी जाननी है, जो पूरा ऊपर नीचे हुआ, कौन से Company में कैसे रिजेक्ट हो रहा था, तो आप लोग यार वो चीज कमेंट कर सकते हैं और मैं बिल्कुल फिर वाली वीडियो लाऊंगा। और आपको यदि यार कोडिंग से रिलेटेड, जेई से रिलेटेड, कॉलेज लाइफ से रिलेटेड और कुछ कुछ फन वीडियोस देखनी है तो आप लोग यार ये चैनल को सब्सक्राइब भी कर सकते हैं। तो इसी के साथ यार आज की सभा अपन समाप्त करते हैं। Bye bye.